देश भर में होली की धूम देखी जा रही है ऐसे में वारनसी की होली ने भी अपनी और सबका ध्यान खीचना शुरू किया बात की जए वारनसी के मनी करनी का खाट पर गुरुवार को एक अदबुद नजारा देखने को मिला यहां बड़े ही उच्सा के साथ जलती चिताओं के बीच चिता भस्म की होली खेली गई मसाने की इस होली को खेलने के लिए मनी करनी का खाट के महाशमशान पर जन सलाव उमड़ पड़ा जिसके बाद यहां जम कर होली का मजा उठाया गया मानिता है कि भगवान शंकर इस भस्म की होली को अपने प्रिये गण याने की भूत प्रेत और पिशाज सक्तियों के साथ मनाया करते है इस होली का आनन लेने यहां सिर्फ देशी नहीं बलकि विदेशों से भी लोगों का ताता लगा दिखा बता दे कि चिता भस्म की होली शुरू करने से पहले बाबा मसान नात की पूरी वीधी विदान से पूजा अर्चना की जाती है फिर बाबा की आरती करने के बाद चिता की राक से होली की शुरुवात होती है जिसमें हर हर महादेव और धोल नगाडो डमरू के साथ पूरा शम्शान जूम उठता है पौराडिक मानेताओं के अनुसार भगवान शिव ने ही मसान की होली की शुरुवात की थी माना जाता है कि रंगबरी एकाडशी के दिन भगवान शंकर माता पारवती को गौना कराने के बाद उन्हें काशी लेकर आये थे जिसके बाद अपने गणों के साथ उन्होंने रंग के गुलाल से होली खेली थी लेकिन वे अपने शम्शान में बसने वाले भूत प्रेट और पिशाची शक्तियों के साथ होली नहीं खेल पाये थे इसलिए रंगबरी एकाडशी के एक दिन बाद भोले नात शम्शान में रहने वाले भूत प्रेटों के साथ होली खेल पाये थे लेकिन वे शम्शान में बसने वाले भूत प्रेट पिशाच के साथ होली नहीं खेल पाए थे इसलिए रंगबरी कादशी के एक दिन बाद भोलेनात ने शम्शान में रहने वाले भूत प्रेट के साथ होली खेली थी तबी जे काशी में मसान की होली खेलने की परमपरा चली आ रही है चिता की राग से होली खेलने की वज़़े से ये परमपरा देशी नहीं बलकि विदेशों में भी कापी जादा प्रस्तित मानी जाती है मुझे इसके बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है बस में पहली बार देखा है की लोग कहता थे हैं कि अंड़